कल शाम बाज़ार से वापस आते वक्त मुझे रास्ते में एक ये पौधा दिखा और इसकी हरियाली और इसके फूलों को देखकर और इसके आसपास की कंडीशन को देखकर मुझे एक बहुत ही बेहतरीन सबक मिला जो आप लोगों के साथ भी मैं शेयर करना चाहूँगी। देखिए, आसपास के सारे पौधे सूखे हुए हैं, उन पर कोई भी फूल नहीं है, फल नहीं है और कंडीशन भी इस तरह की है कि यहाँ पे कोई पानी भी नहीं देने वाला है, ना ही कोई देखभाल करने वाला है, लेकिन उसके बावजूद भी ये पौधा पूरी तरह से हरा भरा और फूलों से लदा हुआ है। तो इसे देखकर मुझे बस इतना ही सबक मिला कि परिस्थितियाँ कभी भी आपके फेवर में नहीं होंगी, बस आपको उन परिस्थितियों से लड़ के खुद को उनसे बाहर निकालना होगा और पॉजिटिव रहना ही होगा, चाहे आपके आसपास कितनी भी नेगेटिविटी फैली हुई हो। तो ये पौधा भी हमें यही संदेश दे रहा है कि अपने आसपास की नेगेटिविटी को पूरी तरह से इग्नोर करते हुए खुद में पॉजिटिविटी लाइए, ताकि आपको देखकर आसपास के लोग भी पॉजिटिव हो जाएं। जैसे कि इस पौधे की खूबसूरती से आसपास का माहौल भी खूबसूरत हो गया है। हेलो दोस्तों, welcome back to the channel berealbesimple. आज की वीडियो मैंने शुरू की थी एक दिन पहले से और ये क्लिप्स एक शाम पहले की ही हैं, जब मैं वानी के लिए tiffin लेने के लिए मार्केट गई थी। एक्चुअली वानी का tiffin खो गया है और मैं उसके लिए ये एक अलग नया tiffin लेके आई हूँ, जैसा उसने बोला था उसी तरह का। जेपी ब्रांड का है ये और स्टेनलेस स्टील का है और ये ब्रांड इंडियन है, जैसे कि आपने देखा उस पर मेड इन इंडिया लिखा हुआ था और प्राइस उस पर नौ सौ छियानवे लिखा हुआ है हालांकि, लेकिन ये मुझे साढ़े सात सौ रुपये का पड़ा है। अंदर से पूरी तरह से स्टेनलेस स्टील का है, बाहर से प्लास्टिक की बॉडी है हालांकि इसकी, लेकिन ये अलग नहीं होता है। जैसे ऑनलाइन आप देखते होंगे ना कि वो tiffin अलग हो जाता है, तो अलग नहीं होता है, ये इसी में फिक्स है। और इसकी लिड जो है ये ऊपर, इसमें ये सिलिकॉन की रबर्स लगी हुई हैं, मतलब सिलिकॉन की गैस्केट जो चारों तरफ लगी हुई हैं, इसकी वजह से कुछ भी खाना इधर से उधर नहीं होता है। अगर आप कुछ लिक्विड भी देंगे बच्चे को तो वो आपस में मिक्स नहीं होगा। और इसके साथ ये छोटे-छोटे से चम्मच और कांटा भी मिला है, स्पून और फोक <laughs> जो आप बोलेंगे, तो काफ़ी है, मतलब छोटे बच्चों के लिए काफ़ी है। अगर उसे कभी ज़रूरत होगी तो मैं बड़ी वाली स्पून उसको साथ में दे दूँगी। एक्चुअली उसने इसी तरह का tiffin बोला था और जब उसका tiffin खो गया था तो दो दिन मतलब बड़ी मुश्किल से हमें tiffin <laughs> इस तरह से चलाना पड़ा। और अच्छा है ये, मैं रिकमेंड करूँगी कि अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं अपने बच्चों के लिए। मैंने इसका टेस्ट भी करके देखा था, पानी इसके अंदर भर के कुछ भी इधर से उधर नहीं हुआ। और इसके जूते लेके आई हूँ मैं, क्योंकि उसके जूते टूट गए थे। पिछले साल मैंने उसके जूते लिए थे और इस बार वो पूरी तरह से टूट गए हैं। अभी जैसे बरसात चल रही है ना, तो नीचे से उनमें पानी भर जाता है, तो इसलिए जूते भी लेके आई हूँ। और उसने इस तरह के जूते मंगाए थे इस, इस बार, जैसे गर्ल्स के होते हैं ना इस तरह के। पिछली बार थोड़े अलग तरह के जूते थे उसके, तो यहीं पे रख दिए हैं, सुबह काम आ जाएंगे, मतलब सुबह वो पहनेगी ही। अब ये है अर्ली morning की क्लिप, अर्ली morning नहीं मतलब छः बजे हुए हैं।
और अभी से इतनी गर्मी हो गई है ना, मैंने उठ के सिर्फ मुँह हाथ धोए हैं और झाड़ू लगाई है, इतने में ही मैं पसीनों से तर हो चुकी हूँ। और ये कॉटन का दुपट्टा बड़ी हेल्प करता है मेरी साथ के साथ पसीना साफ़ करने में। अब मुझे बनाना है बच्चों का tiffin और ये मैंने धो के रात ही अच्छे से रख दिया था, अब ये सूख चुका है अच्छी तरह से। और tiffin में आज कुछ एक्स्ट्रा बना रही हूँ, मतलब एक्स्ट्रा नहीं, थोड़ा अलग से बना रही हूँ। मैंने लास्ट टाइम आप लोगों के साथ शेयर किया था कि मैंने सोयाबीन और सब मिक्स वेज डाल के पुलाव बनाया था, तो बच्चों ने उसी की आज ज़िद की कि उनको tiffin में वही लेके जाना है, तो वही मैं यहाँ पे बना रही हूँ। मैंने करीब डेढ़ कटोरी चावल भिगो दिए थे और सोयाबीन भी भिगो के रख दी थी। अब मैं इनको बना रही हूँ। तेल लिया है मैंने सरसों का सिंपल, उसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाला, तेज़ पत्ता और उसके बाद प्याज डाली है लंबी स्लाइस करी हुई, और उसके बाद मैंने इसमें डाला है टमाटर। टमाटर के साथ डाली है थोड़ी सी आ, हींग और थोड़ा सा सौंफ धनिए का पाउडर, थोड़ा सा नमक और आधा चम्मच गरम मसाला। हल्दी मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। और इसमें मैंने थोड़ी सी मूंगफली भी डाली है, इसका थोड़ा सा प्रोटीन कंटेंट बढ़ाने के लिए। सोयाबीन जो मैंने भिगो के रखी थी वो मैंने डाल दी है अच्छे से निचोड़ के पानी उनका, छोटे छोटे कटे हुए आलू डाले हैं और मैं इसमें मटर भी डालूंगी। बाकी आप अपनी पसंद की सब्जियां इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास फ़िलहाल यही सब्जियां अवेलेबल थी, मैंने यही डाली हैं। और इस आ, मतलब रेसिपी को अगर आप फुल देखना चाहते हैं तो मैंने इसके लिए एक अलग से वीडियो भी बनाई हुई है, मैं उसका लिंक डाल दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप लोग प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। और मटर मैंने डाली हैं जो फ्रोज़न मेरे पास रखी हुई हैं, इसके लिए भी मैंने एक वीडियो बनाई थी जब मैंने मटर को फ्रीज़ किया था। करीब दो से ढाई किलो मटर थी जो मैंने फ्रीज़ की थी और मई में की थी शायद मैंने, और वो अभी तक चल रही हैं। देखिए जुलाई का महीना है, अभी तक चल रही हैं। तो पानी मैंने यहाँ पे डाला है, मतलब डेढ़ कटोरी मैंने चावल भिगोए थे, तो यहाँ पे मैंने तीन कटोरी से थोड़ा सा कम पानी डाला है। हमारी मम्मी हमेशा ऐसे ही बोलती थी कि जब भी चावल बनाने हैं तो जितने भी आपके चावल हैं उससे दुगना पानी ना डाल के बस उससे आधी कटोरी पानी कम डालो। अब जैसे ही उसमें बॉयल आया है, मैंने उसमें चावल छोड़ दिए हैं और उसमें सिर्फ एक सीटी आएगी, वो डन हो जाएंगे। तब तक मैं यहाँ पे आटा बना रही हूँ क्योंकि हस्बैंड को सुबह सुबह नाश्ते में ये नहीं खाना था। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आटा बेसन मिला के बनाया है, नमक, मिर्च और थोड़ा सा ज़ीरा मैंने इसमें डाला है। तो मैं अपने और हस्बैंड के लिए पराठे सेकूंगी सिंपल वाले, और हम उसको करेले से खाएंगे क्योंकि करेला बना रखा है घर में, वो मैं हमेशा रखती ही हूँ। एक बार का बना हुआ करेला करीब एक हफ़्ता चल जाता है फ्रिज में रख के। और यहाँ पे हो गए हैं ये जो पुलाव या क्या बोलूँ इसको, वो हमने बनाए हैं ना मिक्स वेज बच्चों के लिए। अभी मैं इसको थाली में फैला के रख देती हूँ क्योंकि गर्मा गर्म है और इस तरह से मैं tiffin में पैक नहीं कर सकती। तब तक मैं tiffin की तैयारी करूँगी जब तक ये ठंडे हो जाएंगे। यहाँ पे मैं दही पैक कर रही हूँ राम के लिए, एक आइस क्यूब डाली है मैंने उसमें, और ये जो मिल्टन का फ्लास्क है इसी में मैं दही दे रही हूँ क्योंकि एक तो इसमें से बिखरती नहीं है बिल्कुल भी और खट्टी नहीं होती।
तो जब तक हमारे ये पुलाव ठंडे हो रहे हैं तब तक मैं बादाम छील देती हूँ। और बादाम मैंने इस तरह से इस जार में भिगोने शुरू किए हैं क्योंकि यहाँ पे कभी-कभी चूहा आ जाता है और सारे बादाम का भोग लगा के चला जाता है। तो वही चूहे से बचाने के लिए इस तरह से इस जार में भिगोती हूँ मैं। अब मैं इन बादाम को सारे बादाम छील के रख दिए हैं, बच्चे ले लेंगे। अभी फ़िलहाल राम जा रहा है पहले, उसका tiffin मैंने पैक कर दिया है। आज उसको थोड़ा सा जल्दी जाना है, मतलब वानी से पहले जाना है, करीब सात बजे ही उसे निकलना है। और नाश्ते में मैं उसको दे रही हूँ, मतलब खा के वो जाएगा दूध और चोकोज़, वो अभी तक भी खाता है, हालांकि बड़ा हो गया लेकिन अभी तक भी खाता है। और थोड़ा सा मैंने इसमें पावर वीटा मिलाया है, पतंजलि का आता है ये, पतंजलि ब्रांड का पावर वीटा, ये मैंने मिला के दिया है उसको, थोड़े से बादाम। और अब वो निकल गया है, tiffin वगैरह मैंने सब दे दिया था उसका। तो आज उसको थोड़ा जल्दी जाना था और अभी आप देखिए सिर्फ सात बजे हुए हैं और धूप के हालात आप देखिए, मतलब बारिश हो रही है लेकिन उसके बावजूद भी धूप निकलती है और उमस हो जाती है सुबह ही सुबह। तो फुल ऑन बारिश है और फुल ऑन उमस है। अभी बारी है वानी मैडम के जाने की, उनका tiffin मैंने पैक कर दिया है और आज वो नए tiffin में लंच लेके जा रही हैं। तो दही दी है मैंने सिंपल उसको और बड़ी चम्मच मैं उसको साथ में दे रही हूँ। और ये दो बिस्किट्स मैंने उसको दिए हैं, इनके बीच में मैंने पीनट बटर लगाया है। तो वो बोल रही थी तो मैंने दे दिए, देखती हूँ खाएगी या नहीं। और ये उसका एक प्रोजेक्ट है जो उसने रात में बनाया था, उसने और उसके पापा दोनों ने मिलके बनाया था एक्चुअली। और हमें बहुत टाइम लगा था उसका ये प्रोजेक्ट बनवाने में, करीब दो बज गए थे, हम सभी जाग रहे थे, सिर्फ राम सोया था, मैं, राम, मैं, वानी और मेरा हस्बैंड, हम तीनों जाग रहे थे। तो उसने बताया भी एंड टाइम पे था एक्चुअली। अब थोड़ा सा दूध रखा था वो मैंने निकाल के रखा है, चाय बनानी है क्योंकि बाद में, और ये सब बाद में समेटूंगी। अभी बस किचन मैंने समेट दिया है, बर्तन शर्तन अभी सब बाद में करूंगी वानी के जाने के बाद, क्योंकि अभी मुझे अपने और हस्बैंड के लिए भी नाश्ता बनाना है। तो जब तक मैं किचन समेट रही थी थोड़ी सी, तब तक वानी ने इसमें कलर भी कर लिए हैं। ऊपर आप देख रहे हो ना जो इंटीजर्स लिखा हुआ है, इसमें अभी कलर नहीं थे ना तो उसने कलर किए हैं इसमें ब्लू कलर का, मतलब ब्लू कलर किया है उसने इसमें। और ये एक वर्किंग मॉडल है इंटीजर्स का, इस तरह से जैसे माइनस में होता है ना नेगेटिव इंटीजर्स और पॉजिटिव इंटीजर्स, कि जब टेन से सॉरी ज़ीरो से पीछे आप किसी अंक को गिनते हैं तो वो माइनस में होता है इस तरह से। और ये जो ऊपर इंटीजर्स लिखा है, मतलब कलर तो वानी ने किए हैं लेकिन ये जो लिखा है ये राम ने लिखा है, क्योंकि वो इस मामले में बहुत ही जीनियस है, उसकी हैंडराइटिंग भी बहुत अच्छी है और इस तरह से भी लिखने में माहिर है वो। इसको मालूम नहीं, कुछ बोलते तो हैं इस आर्ट को, मेरे को अच्छे से याद नहीं आ रहा अभी। और ये देखिए एक मिठाई का डब्बा था ये पुराना काफ़ी, उसी का हमने ये कार्डबोर्ड यूज़ किया था, उसी को यूज़ करके हमने बनाया है। वानी ने अपना नाम वगैरह लिख के सब सेट कर दिया है और अब वो लेके जाएगी। हालांकि ये हॉलीडे होमवर्क का मतलब काम नहीं है उसका, हॉलीडे होमवर्क तो वो सबमिट करा चुकी थी। उसके बाद सर ने मैथ्स की कोई एग्जीबिशन होनी थी, उसमें बोला था ये बनाने के लिए।
तो अब वानी भी जा रही है स्कूल अपने, साढ़े सात पौने आठ के बीच में उसकी वैन आ जाती है और उसके बाद मैंने बनाने शुरू किए ये सिंपल वाले पराठे, क्योंकि हम दोनों को भी तो नाश्ता करना है भाई। अब सिंपल वाले पराठे बन गए हैं हमारे, किचन पूरी तरह से अभी क्लीन है, बर्तन छुटे हुए हैं। और अभी मैं दिखा देती हूँ आपको घर के हालात, मतलब घर जब बच्चे निकलते हैं ना तो क्या हाल होते हैं घर के, तो वो सब अभी मुझे समेटना है। सबसे पहले मैंने नहा के पूजा की है और मंदिर जैसे कि मैंने दिखाया था कि क्लीन किया था, अभी तक भी बिल्कुल साफ़ सुथरा है। ऊपर आई हूँ सूर्य भगवान को जल देने के लिए और साथ के साथ ही मैं कुछ कपड़े भी नीचे लेके जाऊँगी जो मैंने कल रात धो के सुखाए थे, क्योंकि जैसे मैंने बताया गर्मी बहुत ज़्यादा है तो दो तीन बार नहाना पड़ता है, तो कपड़े भी बार बार धुलते हैं, तो मैं हाथ से ही धो के डाल देती हूँ, रात भर में सूख जाते हैं। अभी मैं इनको ले आई हूँ, लेकिन फ़िलहाल बाहर ही रखा है क्योंकि अभी अंदर वाला कमरा सेट नहीं है इनको रखने के लिए। और ये नारियल मैंने लिया था, अब इसका पानी निकाल लेती हूँ पहले कट करके और फिर इसके छोटे-छोटे टुकड़े करके और उसको एक पानी वाले बाउल में रख के मैं फ्रिज में रख दूँगी और धीरे-धीरे खाती रहूँगी। तो ये एक अच्छा आइडिया है अगर आपको बार-बार भूख लगती है, क्योंकि नारियल के अंदर हेल्दी फैट्स होते हैं और आप इसको अच्छे से अगर फ्रिज में रखेंगे तो ये एक हफ्ते तक ख़राब नहीं होगा। तो पानी भी इसका सुपर टेस्टी था और अब मैं इसको रख देती हूँ फ्रिज में।
अच्छा, पूजा हमारी हो गई और जल मैं दे आई हूँ और सिर्फ जल देने गई थी ऊपर और दो चार जो कपड़े थे उनको लेके आई हूँ। और इतने में ही ना हालत बुरी हो गई है मेरी बहुत ज़्यादा। मतलब आप यकीन करोगे सुबह से जो कपड़े मैंने पहने हुए थे उनका तो खैर बस हाल ही मत पूछो आप, इतनी बुरी तरह से वो पसीनों में तर हो चुके हैं। और अब नहा के मैंने गाउन पहना है, अब उसके बाद थोड़ा बहुत काम करके मुझे मतलब कपड़े चेंज करने हैं, पूरा दिन तो गाउन में नहीं रहूँगी हालांकि, लेकिन मतलब पूरा दिन में सुबह से लेकर शाम तक करीब आप तीन से चार जोड़ी कपड़े आपको चेंज करने ही पड़ते हैं। मुझे तो करने पड़ते हैं भाई, और का पता नहीं, क्योंकि जब पसीने बहुत ज़्यादा बुरी तरह से आ जाते हैं ना तो मतलब एक बार को चाहे नहाए बिना नहाए काम चल जाए, लेकिन कपड़े ज़रूर चेंज करने पड़ते हैं। और जब कपड़े चेंज कर ही रहे हैं तो दो मिनट नहाने में भी लगते हैं, उसमें क्या चला जाता है। सर्दियां हैं, सर्दियों में करते हैं ना सब कि चलो एक ही टाइम नहा रहे हैं, या बहुत से लोग कि कई कई दिन में नहा रहे हैं, तो अभी गर्मी है भाई, इंजॉय करो फुल ऑन नहाना अपना। और नाश्ता करती हूँ, उसके बाद मिलती हूँ आप लोगों से।
तो अभी आई हूँ किचन में दोबारा से, थोड़ा बहुत जो काम किचन में मुझे दिख रहा है वो कर रही हूँ। ये जार मैंने धो के रख दिया था, अभी फ़िलहाल उल्टा करके यहाँ पे घड़े का पानी रखा हुआ है और एक ये कप टूट गया है, इसका कुछ इस्तेमाल करना है मुझे आज। और ये बचे हैं चावल जो मैंने सुबह ही बनाए थे, तो देखती हूँ दोपहर में या तो हस्बैंड खा लेंगे या मैं खा लूँगी या फिर बच्चों के ही काम आएंगे।
और ये थोड़ा सा करेला बचा हुआ है, मैंने बनाया था और लास्ट टाइम आप लोगों से शेयर भी किया था, तो ये बस अब थोड़ा सा ही बचा हुआ है, आज ये ख़त्म हो जाएगा। इसके साथ ही हम अपना नाश्ता करेंगे, करेला, पराठा और चाय। तो ये होगा हमारा नाश्ता। तो चाय मैंने बना ली है, अब हम दोनों करेंगे नाश्ता। बहुत ही कम मौके ऐसे मिलते हैं कि हस्बैंड घर पे होते हैं और मैं उनके साथ बैठ के खाना खा पाती हूँ। तो बाकी काम मैंने छोड़ दिया है, अभी करती रहूँगी धीरे धीरे, वो तो हमेशा ही चलते रहेंगे। बाकी इतना है कि हाँ, किचन थोड़ा सा मैंने समेट दिया है, बर्तन वगैरह सब लगा दिए हैं। अभी बर्तन धुलने बाकी हैं, मतलब जो पहले के थे वो लगा दिए हैं, लेकिन अभी धुलने बाकी हैं। और ये जो तवा, परात और चकला बेलन जो होता है ना, ये मैं सिंक में नहीं डालती हूँ जूठे बर्तनों के साथ, इनको मैं अलग से धोती हूँ। मम्मी हमारी ऐसे ही कहती थी कि ऐसे धोना चाहिए, तो इस तरह से ही, और मेरी सास भी ऐसे ही बोलती थी। अब नाश्ता करने के बाद सारा घर मैंने क्लीन कर दिया है और अभी यहाँ पे आप देख रहे हो रोशनी किस तरह की है, क्योंकि ऊपर ग्रीन कलर का जाल है और जैसे ही मैं जाल से थोड़ा इधर आऊँगी तो देखिए रोशनी अपने आप ही चेंज हो जाएगी। तो पूरा घर क्लीन हो चुका है, झाड़ू पोछा साफ़ सफाई सब मैंने कर दी है और इतने में ही मैं पसीनों से दोबारा से तर हो चुकी हूँ। अभी मुझे ऊपर जाके थोड़े से कपड़े भी धोने हैं क्योंकि हस्बैंड को निकलना है और उनके थोड़े कपड़े हैं मतलब अर्जेंट के, वो धुल नहीं पाए थे तो अभी उन, उनको भी धोना है मुझे जाके। और रसोई भी बिल्कुल साफ़ सुथरी पड़ी है, हालांकि बर्तन अभी भी साफ़ नहीं हुए हैं, वो मैं बाद में करूँगी क्योंकि आज दूसरा भी काम है, हस्बैंड के लिए पैकिंग भी करनी है मुझे, प्रेस भी करनी है कपड़ों पे, तो वो ज़रूरी है। ये काम तो मैं बाद में भी कर लूँगी, मतलब बर्तन तो मैं बाद में भी साफ़ कर लूँगी। फ़िलहाल किचन बिल्कुल क्लीन है, मतलब ऐसा नहीं है कि किचन फैली पड़ी है। तो जैसे मैंने पहले भी बोला है कि आप किचन साफ़ कर दीजिए, बर्तन भले ही आप बाद में कर लीजिएगा। वो जार सूख गया था अच्छे से, मैंने उठा के रख दिया है। सब्जी वाले भैया आए थे तो मैंने उन पर से आलू लिए हैं और लहसुन ख़त्म हो रहा था घर में, और शायद कच्चे आम भी लिए हैं मैंने। हाँ, अब देखिए ये कपड़े मैंने धो के डाले हैं और इनको थोड़ा सा इस तरह से करके डाला है मैंने। ये लोअर टी शर्ट हस्बैंड को अब इमरजेंसी में अभी चाहिए थे, यही लेके जाने थे उनको, पहन के जाने थे एक्चुअली इनको। उनको आज kota जाना है और पैकिंग वैकिंग भी मुझे करनी है हालांकि, लेकिन पहले कपड़े धो के डाले ताकि ये सूख जाएं। हालांकि धूप नहीं है लेकिन हवा अच्छी खासी चल रही है और इसीलिए मैंने इन कपड़ों को इस तरह से नीचे करके डाला है ताकि जो भी हवा चले तो इनमें से लगे। और ये मेरा गाउन जैसे कि आप देख ही रहे हो, अभी सुबह ही पहना था मैंने, लेकिन जैसे कि काम किया तो एक डेढ़ दो घंटे में करीब ये फिर से पसीनों में तर हो गया था। इसको भी मैंने साथ के साथ धो के डाल दिया। कपड़े चेंज कर लिए हैं दोबारा से और अच्छी खासी हवा चल रही है, इसकी वजह से सूख भी जाएंगे कपड़े। इसी बीच थोड़ा सा पानी बचा था, मैंने छत भी धो दी। हालांकि शाम को दोबारा से मुझे कपड़े धोने हैं, लेकिन थोड़ा पानी था तो मैंने धो दिया छत को भी।
और ये डब्बे हैं नारियल तेल के, जो मैं इस्तेमाल करती हूँ ना नारियल तेल, उसी के बचे हुए डब्बे हैं ये खाली हुए। ये आज ऊपर ला के रखे हैं क्योंकि इनका आज मुझे कुछ यूज़ करना है और क्या यूज़ करना है ये आपको मेरी वीडियो में देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे मुझे दिखी एक गोरैया, ये देखिए गोरैया जो हल्के ब्राउन कलर की चिड़िया होती है ना वो वाली, तो ये बहुत ही कम देखने को मिलती है अब। अब शहर क्या मुझे लगता है शायद गाँव में भी देखने को नहीं मिलती, तो मुझे दिखी तो इसलिए मैंने इसकी छोटी सी एक क्लिप शूट कर ली। और अब ऊपर से आते वक्त मैं ये बैग लेके आई हूँ क्योंकि पैकिंग करनी है, अभी नहीं करनी हालांकि शाम तक करनी है। और ये एक छोटा सा पाउच है, इसमें उनके सारी ज़रूरत के छोटे-छोटे सामान जैसे उनका टूथब्रश है, टूथपेस्ट है, छोटी कंघी है, ऑयल की छोटी सी बोतल है, हेयर ऑयल की, तो ये सब रहता ही है। इसको मैं कभी निकालती नहीं हूँ, पाउच को ऐसे ही रखती हूँ, ऐसे के ऐसे ही उनके बैग में रख देती हूँ। अब प्रेस कर रही हूँ, कुछ कपड़ों पे हो चुकी है, कुछ पे बाकी है, अभी करनी है मुझे। और देखिए ये बेल्ट दिखा रही हूँ मैं आपको हस्बैंड की, ये 2006 में मैंने उनके बर्थडे पे उन्हें गिफ्ट की थी 2006 में, और अभी 2023 चल रहा है। और इस टाइम पे ये शायद एक सौ बीस रुपये की मैंने ली थी और इस बेल्ट को उन्होंने इतना इस्तेमाल किया है कि पूछो मत। अब फाइनली ये टूट गई, मतलब टूटी तो बीच में एक दो बार और भी है, लेकिन उन्होंने पता नहीं किस तरह से इसको रिपेयर किया। और चाहे नॉर्मली उनको कहीं जाना हो या किसी फंक्शन में जाना हो, शादी ब्याह में भी अगर वो गए हैं ना तो इसी बेल्ट को पहन के गए हैं, पता नहीं ऐसा क्या लगाव था इसके साथ। और अभी भी बोल रहे थे कि शालू ये टूट गई है, क्या रिपेयर हो सकती है? तो मैंने कहा महाराज अब इसकी जान छोड़ दीजिए, अब नहीं इसमें दम बचा है बिल्कुल भी। तो अब मैं प्रेस करने लगी हूँ उनके कपड़ों पे, मतलब बाकी कपड़ों पे भी करनी है और साथ के साथ इन पे भी कर दूँगी, क्योंकि अभी सारा काम निपट चुका है और खाना वगैरह ऐसा अभी मुझे कुछ बनाना नहीं है, तो पहले ये ज़रूरी काम है, इसको कर देती हूँ। और पैकिंग शैकिंग मैं करूँगी बाद में, या तो मैं करूँगी या वो खुद ही करेंगे। और ये कॉटन के दुपट्टे इनके किनारों पे मैं प्रेस करती रहती हूँ, मतलब करती तो पूरे दुपट्टे पे हूँ लेकिन किनारों पे ख़ास तौर से, क्योंकि कॉटन के जो दुपट्टे होते हैं ना उनके किनारे सिकुड़ जाते हैं और वो फिर अच्छे नहीं लगते। तो इस तरह से मैंने इन पे प्रेस कर दी है, सारे कपड़े तैयार हो गए हैं प्रेस के। अभी बस पैकिंग बाकी है, वो मैं बाद में करूँगी। और ये प्रेस अभी गर्म है तो इसलिए मैंने इसका जो गर्म वाला हिस्सा है उसको थोड़ा उधर करके रखा है ताकि किसी के पैर पे लग ना जाए। और ये जो कपड़ा है अभी यहीं पे छोड़ दिया है, इसमें हल्का सा मॉइस्चर है, वो सूख जाएगा। पंखा मैंने चलाया हुआ है, एकदम से फोल्ड करके नहीं रखती हूँ मैं इस कपड़े को। और ये सब मैं समेट के एक साइड रख दूँगी, पैकिंग अभी थोड़ा बाद में करूँगी, अभी टाइम है थोड़ा रिलैक्स करने का।
अभी सारा काम लगभग निपट चुका है और अभी बज गया है एक, वानी के आने में अभी एक घंटा है। और पैकिंग जैसे कि मैंने बोला अभी बैग रखा है, हस्बैंड ने मना कर दिया है कि ये अभी पैकिंग मत करो, मतलब शाम को चार बजे के आसपास पाँच बजे उन्हें निकलना है तो उन्होंने बोला है कि मैं चार बजे के आसपास खुद पैकिंग कर लूँगा। प्रेस मैंने करके रख दी है सब पे, जो भी उन्हें पैक करना होगा वो या तो खुद कर लेंगे या मुझे बता देंगे कि क्या पैक करना है। अभी वो फ़िलहाल सोए हुए हैं ऊपर जाके, क्योंकि एक दिन पहले भी वो आए, एक दिन पहले ही मतलब वो आए थे अपनी जहाँ पे वो गए हुए थे तो रात में भी उनकी नींद अच्छे से पूरी नहीं हो पाई। खाना वगैरह का उन्होंने मना कर दिया क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है कि अगर मैं बना के भी दूंगी तो वो ख़राब हो जाएगा। है और वैसे भी हमने दोनों ने ही करीब 10 या 11 के बीच का टाइम तक, शायद साढ़े दस बजे हुए थे जिस टाइम पे हमने रोटी, पराठा और करेला जो खाया था। और वानी आएगी स्कूल से तो वो बोल के गई थी कि उसके लिए एक्स्ट्रा पराठे बना के रखूं, उसको खाने हैं दही से चीनी डाल के, तो वो आएगी, उसका तो सॉर्टेड है। राम आएगा, राम के लिए मुझे दोपहर में दलिया बनाना है, मतलब दोपहर में नहीं, करीब तीन बजे के आसपास उसके लिए मुझे दलिया बनाना है। सुबह वो अपना वही चावल जो मैंने बनाए थे मटर वाले, सोयाबीन वाले, वो लेके गया था दही के साथ। और रात में देखते हैं फिर अब क्या बनाएंगे। और इस वीडियो को मैं सुबह से शूट कर रही हूँ और रात तक आज मैं शूट करूँगी, क्योंकि शाम को भी मुझे दो तीन इम्पोर्टेंट काम करने हैं। तो एक वीडियो में तो शायद नहीं हो पाएगा, तो इसको मैं दो पार्ट में करने की कोशिश करूँगी। बैठ के बात करती हूँ। और इस तरह होता है जी घर का काम, और इसी हालत में होता है, मतलब नॉर्मली इसी हालत में होता है। बाकी फैंसी तो आप किसी भी तरीके से कर सकते हो। मैंने तो नॉर्मली इसी तरीके से होते देखा है। और शाम तक का मुझे पता है कि अब जो भी शाम तक का काम होगा उसमें भी यही हाल होने वाला है कि पसीनों से तर हो जाऊंगी। तो सोने से पहले एक बार फिर नहाना पड़ेगा। तो तीन बार का नहाना तो बिल्कुल पक्का है। और ख़ासतौर से ये जून, जुलाई, अगस्त और सितंबर, ये चार महीने, इनमें तो अगर आप तीन टाइम नहीं नहाए ना तो मुझे नहीं लगता काम चलेगा। बाकी जिसका चलता है तो भाई चलता होगा, मेरा नहीं चलता, तो मुझे तो तीन टाइम नहाना ही पड़ता है। और अब देखती हूँ कि इस वीडियो को मैं कहाँ तक शूट कर पाती हूँ। इरादा तो मैंने शाम तक शूट करने का किया है, रात तक, क्योंकि शाम को मुझे कपड़े भी धोने हैं बहुत सारे। और शाम को आज मुझे छत का जो पेंडिंग काम है, जो मैंने दिखाया है, डब्बे वगैरह मैं ऊपर रख के आई हूँ, तो उसमें वो पेंडिंग काम भी करना है, क्योंकि वो करीब एक डेढ़ महीने से पेंडिंग पड़ा हुआ है काम, तो वो मुझे आज करना ही करना है किसी भी तरीके से। और खाने का ऐसा कुछ शाम को रहेगा नहीं, बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। अगर ज़्यादा हुआ तो सिर्फ दाल चावल ही बनेंगे, क्योंकि मैं और बच्चे ही रह जाएंगे, हस्बैंड तो चले जाएंगे। एक्चुअली गर्मी इतनी ज़्यादा है कि हर कोई ना मना कर रहा है खाने के लिए, बस कुछ पीने के लिए दे दो। बीच में मैंने मैंगो शेक बनाया था, अभी वानी आएगी तो उसके लिए भी रखा है थोड़ा बहुत, वो भी पी लेगी आके। तो गर्मी इतनी ज़्यादा है कि पीने वाली चीज़ें तो आप पी लो और उसी में पेट भर जाता है। रोटी खाने का तो मन ही नहीं करता किसी का। तो एक तो खाने का मन नहीं करता, ऊपर से किचन में जाके बनाने का मन नहीं करता। लेकिन ये है कि करना तो सब कुछ पड़ता है, ऐसा तो है नहीं कि पिछले कि भाई तीन चार महीने की गर्मी है तो हम खाना बंद कर देंगे या बनाना बंद कर देंगे। लेकिन हाँ थोड़ा सा डाइट में चेंज हो जाता है इस टाइम पे कि मतलब बहुत ज़्यादा हैवी नहीं खा सकते, एक तो बना भी नहीं सकते और खा भी नहीं सकते। अगर मैं बना भी दूँ, सही बताऊँ, चलो गर्मी तो लगी रही है, वो रोटी बनाने में भी लग रही है, चावल बनाने में भी लग रही है, पूरी बनाने में भी उतनी ही गर्मी लगेगी, ऐसा नहीं कि ज़्यादा गर्मी लगेगी, लेकिन चलो मैं बना भी दूँ, एक तो किसी को भूख इतनी ज़्यादा नहीं लग रही है और फिर खा के ना एकदम से नहीं अजीब सी महसूस होता है कि एक ये उमस वाली जो गर्मी होती है ना, इसमें आप थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा हैवी अगर खा लो ना तो मुझे तो ऐसा महसूस होता है कि जैसे ना मतलब अंदर से मन नहीं कैसा हो गया कि अभी मतलब वॉमिट हो जाएगी। और इस तरह से सुबह से मैंने शूट की है वीडियो, अभी शाम तक इसको लेके जाऊंगी, लेकिन फिलहाल इसका यहीं पे एंड करती हूँ। अगर आपको अभी तक की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching. अपना टाइम देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। और हाँ, मेरे चैनल को शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। अगर आपको मेरा ये कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। बाय बाय, दोबारा मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में।